नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है global Atomy network team warrior के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के ऊपर। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे Atomy के बारे में। जैसा कि आप सभी को पता है, Atomy लॉन्च हो चुकी है इंडिया के अंदर 11 नवंबर 2020 को। और जब से Atomy लॉन्च हुई है तब से Atomy इंडिया के लीडर्स, जितने भी बिजनेस पार्टनर्स हैं और उनकी सक्सेस की स्टोरी एक से बढ़कर एक क्रिएट हो रही है। ठीक है, मैक्सिमम सभी लोग यहाँ पे सक्सेस हो रहे हैं। और Atomy के अंदर जब नया कोई भी लीडर ज्वाइन करता है तो डेफिनेटली क्या होता है कि उसको किस तरीके से काम करना है और एक गेटवे मिलता है कि मेरे को यहाँ पे काम स्टार्ट करना है और कोई कन्फ्यूजन ना रहे किसी भी लीडर्स को। अगर आप Atomy के अंदर बुलंदियों पे जाना चाहते हैं, इम्पीरियल मास्टर बनना चाहते हैं, एक ग्रेट सक्सेस यहाँ पे अचीव करना चाहते हैं, तो यहाँ पे किस प्रकार से काम करना है, क्योंकि आज से पहले आपका जो भी पास्ट प्रोफाइल रहा है किसी भी नेटवर्क मार्केटिंग कंपनीज़ के अंदर, that's separate, और आप अपने पास्ट प्रोफाइल जो बिज़नेस कर रहा है उसको सेपरेट रखें। लेकिन Atomy में सक्सेस होने के लिए यहाँ पे कुछ रूल्स हैं, कुछ एथिक्स हैं, अगर उन पे हम स्टार्टिंग से काम करते हैं तो डेफिनेटली यहाँ पे आप बहुत जल्दी सक्सेस हो सकते हो। और कहा जाता है कि आप सिस्टम को फॉलो कीजिए एक से दो साल, कम से कम एक से दो साल अगर आपने एजुकेशन सिस्टम को फॉलो किया, Atomy के सिस्टम को फॉलो किया, डेफिनेटली ये सिस्टम आपके लिए तीन जनरेशन तक काम करेगा। मैं हूं आपका दोस्त डायमंड मास्टर राठौड़ दिल्ली से, और आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपसे डिस्कस करूंगा कि Atomy के अंदर सक्सेस होने के लिए जो बेसिक क्राइटेरिया है, बेसिक टिप्स है, शुरुआत कैसे करें Atomy जब आप रजिस्ट्रेशन करते हो, उसके पश्चात आपको कौन-कौन से स्टेप्स लेने हैं। और जितने भी नए लीडर्स हैं, आशा करता हूं आप इस वीडियो के अंत तक बने रहेंगे। और अगर अभी तक आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कीजिए, और इतनी ग्लोरियस अपॉर्चुनिटी को अगर अभी तक आपने ज्वाइन नहीं किया तो आप ज्वाइन कर सकते हैं Team Warrior के साथ। और चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं अब हम कि हमें यहाँ पे किस प्रकार से काम करना है, कौन-कौन से स्टेप्स यहाँ पे हमें फॉलो करने हैं। ओके, चलिए स्टार्ट करते हैं। तो दोस्तों Atomy में सक्सेस होने के लिए हम हमें अपनी टीम को लीड करना, लीड नाउ लर्न हाउ. तो सबसे पहले कहा जाता है कि किसी भी नेटवर्क मार्केटिंग में सफलता का एक ही मूल मंत्र होता है, लर्न। लर्न उस after that remove L, first learning then earning. जैसा कि आप सभी को पता है कि हम सभी लोग यहाँ पे लॉन्ग लाइफ लर्नर्स हैं, ठीक है, और एक्सपेक्टेशन करेंगे कि सभी लोग लाइफ में कुछ न कुछ हम लोग सीखते रहते हैं। मैं भी एक लर्नर हूँ और मैं भी चीज़ें सीख रहा हूँ। ओके, तो डेफिनेटली आज मैं आपको Atomy के जो सक्सेसफुल बिजनेस टिप्स यहाँ इस वीडियो के माध्यम से स्टार्ट करने वाला हूँ कि जब भी कोई नया लीडर आता है तो Atomy में आप किस प्रकार से शुरुआत करें। जैसे कि आप सभी को पता है कि 15 जून को Atomy इंडिया के टॉप लीडर्स की ट्रेनिंग्स हुई थी, तो उसमें बताया गया था कि आपको Atomy में किस प्रकार से लीड करना है, और लीड तभी कर पाएंगे जब हम कुछ लर्न कर पाएंगे। तो आज के इस टॉपिक के माध्यम से हमें यहाँ पे लर्निंग करनी है। सच का सामना का मतलब क्या होता है मोमेंट ऑफ ट्रूथ। कई बार क्या होता है कि हम Atomy के अंदर ज्वाइन कर लेते हैं, लेकिन कई बार सक्सेस की जो सफलता है वो उस प्रकार से हम नहीं एक्सपेक्ट कर पाते जिस प्रकार से हमें मिलनी चाहिए। लेकिन सक्सेस के लिए कुछ ऐसे स्टेप्स हैं जो कि हम सबको फॉलो करेंगे तो डेफिनेटली सक्सेस ज़रूर मिलेगी। और जितने भी नए लीडर्स इस वीडियो को देख रहे हैं, और आशा करता हूं कि उनको एक डायरेक्शन मिलेगा यहाँ पर, राइट डायरेक्शन, किस प्रकार से यहाँ पे आपको काम करना है। तो ए ए डी एस को हम सभी लोग फॉलो करेंगे। ओके, ए ए डी एस को सभी हम लोग फॉलो करेंगे। इसका मतलब होता है Atomy एक्टिव डिस्ट्रीब्यूटर स्कोर। तो जिस प्रकार से सभी लोग Atomy, आपको पता है कि Atomy कंज्यूमर ओरिएंटेड प्लेटफॉर्म है। आप सबसे पहले हम यहाँ पे कंज्यूमर्स हैं, सभी के सभी प्रोडक्ट्स को यूज़ करते हैं और उसका जो एक्सपीरियंस शेयर करते हैं। और हमारी Atomy का एक ही मोटो है, consumers satisfaction and their success first. जितने भी कंज्यूमर्स हैं उनका सेटिस्फैक्शन तो हमारी टॉप मोस्ट प्रायोरिटी है ही है, उसके साथ साथ उनकी सक्सेस का भी हमारा टॉप मोस्ट प्रायोरिटी है, beyond the satisfaction, customers satisfaction beyond their success. तो डेफिनेटली यहाँ पे आपके सेटिस्फैक्शन के अलावा आपकी सक्सेस के ऊपर भी Atomy काम कर रहा है। और डेफिनेटली जितने भी एटोमियंस हैं उनकी सक्सेस यहाँ पे हंड्रेड परसेंट होती है अगर हम कुछ चीज़ों को फॉलो करते हैं तो। Atomy एक्टिव डिस्ट्रीब्यूटर स्कोर, आप जितने भी डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं हम Atomy के अंदर, तो हम अपना जो एक्टिव स्कोर है वो किस प्रकार से यहाँ पे निकालेंगे उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि हम Atomy में किस डायरेक्शन में जा रहे हैं। ये पूरा वीडियो देखने के बाद आपको पता चलेगा कि आपका जो स्कोर है वो सेल्फ असेसमेंट है वो कितना है, आप अपने आप को कितना असेसमेंट कर पा रहे हो, कितना जज कर पा रहे हो। जितने भी टिप्स हम यहाँ पे आपसे डिस्कस करने वाले हैं। कहा जाता है कि people often say that this person has not yet found himself. ये जो पिक्चर है, आप सभी इस पिक्चर से बिल्कुल रूबरू हो। आप लोगों ने काफ़ी जगह ये पिक्चर देखी होगी, वॉलपेपर, सोशल मीडिया पे, लाइक that. तो इस पिक्चर में आपको क्या दिखाई दे रहा है कि लोग कहते हैं कि इस व्यक्ति ने अपने आप को डिज़ाइन नहीं किया, कि इसको डिज़ाइन करने वाला कोई और है। ये सिंपल एक स्टोन था और उस स्टोन को कारीगर ने, मूर्तिकार ने इस प्रकार से डिज़ाइन किया गया है कि इस पिक्चर से एक पॉजिटिव और अपीलिंग स्टोरी निकलती है कि आपके ऊपर निर्भर है आप अपने आप को किस तरीके से डिज़ाइन कर सकते हो, ठीक है। और एक बिल्कुल पत्थर की मूर्ति, पत्थर में से एक बहुत ही अच्छी मूर्ति निकालना, उसको तराशना, और ये जो तराशने की जो कला है ये आपको आनी चाहिए। आपके अंदर एक बहुत ही बड़ा लीडर छुपा हुआ है, डेफिनेटली उसको तराशने की ज़रूरत है। तो इस वीडियो के माध्यम से हम चाहेंगे कि सभी लीडर्स अपने आप को तराशने की कला में निपुण हो सके। Okay, so but the self is not something one finds. हमारा जो खुद का है, अगर आप अपने आप को पा लेते हो तो आप बहुत कुछ कर जाओगे। जिसने अपने आप को जान लिया वो यहाँ पे बहुत कुछ कर सकता है। तो अपने आप को पहचानना बहुत ज़रूरी है। आपके अंदर कितना कैलिबर है, लीडरशिप है, उसको बाहर निकालना बहुत ज़रूरी है। कई बार क्या होता है कि आपके अंदर एक बहुत बड़ा लीडर छुपा हुआ था, लेकिन आपको पता नहीं चलता कि उसको बाहर कैसे निकाला जाए।
ठीक है। It is something one creates, कुछ ऐसा है जो आपके अंदर बाहर निकाल सके, कुछ बना सके आपको, आपका जो व्यक्तित्व है उसको कुछ निखार सके। तो इस प्रकार से हमें यहाँ पे काम करना है कि आपके अंदर जो छुपा हुआ लीडर उसको बाहर निकालेंगे, लेकिन कैसे निकाल लेंगे उसके लिए हमें कुछ चीज़ों के ऊपर गौर करना पड़ेगा। तो फर्स्ट पॉइंट है, जब भी आप Atomy में ज्वाइन किए हो, ज्वाइन करने के बाद आप में से कितने लोगों ने Atomy की जो लाइफ सिनेरियो बुक है वो परचेज़ की है, क्योंकि यहाँ पे आप Atomy में आए हो तो एक life scenario book online Atomy की वेबसाइट पर मिल रही है, तो आप अपने स्पॉन्सर से बात कीजिए और लाइफ सिनेरियो बुक आपको बाई करना है। उससे एक डायरेक्शन मिलेगी आपको कि आपको Atomy में कहाँ पे हो और क्या डायरेक्शन है, किस प्रकार से काम करना है। एक लाइफ सिनेरियो बनाना है अपनी लाइफ का। आप Atomy के अंदर आए हो, लेकिन यहाँ पे आपको कौन कौन से गोल अचीव करने हैं, आपको सब कुछ वहाँ पे लिखना होता है। उससे आपको एक वे मिलेगा कि किस प्रकार से आपको लाइफ सिनेरियो की जो बुक है वो उसमें लिखना है, लाइक that, ठीक है। तो लाइफ सिनेरियो बुक को इस तरीके से डिज़ाइन किया गया है, उसको अगर आप फॉलो करते हो तो डेफिनेटली यहाँ पे सक्सेस का जो फर्स्ट स्टेप्स है वो राइट डायरेक्शन में आप स्टार्ट कर पाओगे। तो डेफिनेटली आप में से कितने लोगों ने अभी तक अपना लाइफ सिनेरियो को तैयार किया है? अगर अभी तक आपने अपना लाइफ सिनेरियो को तैयार नहीं किया है तो आप अपने स्पॉन्सर से बात कीजिए, आपका लाइफ सिनेरियो आप खुद भी बना सकते हो और अपने स्पॉन्सर से बात करके रेडी भी कर सकते हो। That is very fruitful. Okay, third point है, अब Atomy के अंदर काफ़ी लोग ज्वाइन कर जाते हैं और मैक्सिमम लोग प्रोडक्ट्स यूज़ करते हैं, कंज्यूम करते हैं। तो डेफिनेटली जितने भी कंज्यूमर्स हैं वो प्रोडक्ट्स से सेटिस्फाई हैं हंड्रेड परसेंट, उसमें कोई डाउट नहीं है। लेकिन उसके बाद कुछ कंज्यूमर्स हैं वो डिस्ट्रीब्यूटर्स बनेंगे, कुछ डिस्ट्रीब्यूटर्स हैं वो बिजनेसमैन में कन्वर्ट होंगे और डेफिनेटली सारे के सारे लोग हम डिस्ट्रीब्यूटर हैं Atomy में, ठीक है। तो यहाँ पे आपको एक बिजनेसमैन किस प्रकार से बनना है उसके लिए, और Atomy के अंदर आपको लाखों नहीं करोड़ों रुपए कमाना है, अपनी लाइफ चेंज करनी है यहाँ पे, तो आपको कहाँ से स्टार्ट करना होगा, ये फर्स्ट स्टेप्स है। यहाँ पे सबसे पहले आपको लिस्ट बनानी होगी। आपके फ़ोन के अंदर जितने भी कॉन्टैक्ट नंबर्स दिए गए हैं वो डेफिनेटली फ़ोन के कॉन्टैक्ट्स पे नहीं जाना, हमें एक डायरी के अंदर एक लिस्ट बनाइए सौ लोगों की, दो सौ लोगों की, ताकि आप कि उस लिस्ट में से आपके इम्पीरियल मास्टर निकल सके। तो लिस्ट बनाना बहुत ज़रूरी है, फ़ोन के अंदर नंबर पड़े रहने से कोई फ़ायदा नहीं दोस्तों। तो आप अपने जानने पहचानने वालों को, फ्रेंड, फैमिली सर्कल्स, अपने कलीग्स के लिस्ट बनाइए डेली बेसिस पे, ठीक है, और उस लिस्ट के अंदर ऐड करते रहिए। तो जैसे ही आपने यहाँ पे लिस्ट बना लेते हो आप, तो आपका काम यहाँ पे स्टार्ट हो जाती है, आपकी जो सक्सेस जर्नी है वो यहाँ पे ईजिली स्टार्ट हो जाती है। आमतौर पर टॉप मोस्ट प्रायोरिटी पे आपको लिस्ट बनाना होता है। काफ़ी लोग आपके मेंटर्स भी बताते हैं कि जब भी आप Atomy के अंदर ज्वाइन हो तो लिस्ट बनाइए, ठीक है। तो लिस्ट बनाने के बाद डेली बेसिस पे आप एक नया नाम उस लिस्ट में ऐड करते रहिए। इससे होगा क्या कि आप जब भी किसी नए लीडर्स के पास जाते हैं तो डेली बेसिस पे आप पाँच से दस लोगों को कॉल कर सकते हैं और अपॉइंटमेंट ले सकते हैं एडवांस में उनको कंपनी के बारे में बताने के लिए। देखो, कंपनी में सक्सेस का एक ही मूल मंत्र है, बोलना। आपको बोलना सीखना है, एजिटेशन नहीं करना, एजिटेशन रिमूव करना है। और जब आप बोलना शुरू कर देते हो तो आपकी सक्सेस वहीं से स्टार्ट हो जाती है। तो बोलना है, और बोलेंगे तब जब हम कुछ सीखेंगे। तो सबसे पहले टॉप मोस्ट प्रायोरिटी है लर्निंग की। आपको सीखना है कि मेरे को Atomy के बारे में बिल्कुल सिंपल प्लान है, बर्डन लेके काम नहीं करना। Atomy के बारे में प्रोफाइल, प्लान और प्रोडक्ट की इन्फॉर्मेशन आपको होनी चाहिए और आप अपने स्पॉन्सर से सीखिए, हमारे यूट्यूब चैनल पे आके सीखिए, Atomy इंडिया के यूट्यूब चैनल पे आके सीखिए। सीखना है यहाँ पे। और जब आप सीखना स्टार्ट कर देते हैं तो अपने स्पॉन्सर्स के माध्यम से डेली बेसिस पे कॉल कीजिए, नए लीडर्स को अपॉइंटमेंट फिक्स कीजिए, ऑनलाइन ऑफलाइन मीटिंग्स फिक्स कीजिए उनके साथ। फिर उसके बाद आपको अपना जो एक महीने का या एक वीक का कैलेंडर एडवांस में बनाना है कि मेरे को अगले वीक क्या करना है, मेरे को नेक्स्ट डे क्या करना है। आपको अपनी एक्टिविटी लिखनी है, एक एक्टिविटी चार्ट बनाना है कि मेरे को कल क्या करना है। तो इस तरीके से आपका एक वीक का जो कैलेंडर है एडवांस में आप लिखिए, अपॉइंटमेंट फिक्स कीजिए, किसके साथ बात करनी है, किसको प्रेजेंटेशन देनी है, ऑनलाइन ऑफलाइन, किसको प्रोडक्ट का डेमो देना है। तो हर तरीके से यहाँ पे आपको काम करना है। ओके, क्या आपके कैलेंडर में अगले एक सप्ताह के लिए अपॉइंटमेंट फिक्स है? यस, बिल्कुल फिक्स है। तो आपको प्लान करना है, प्लानिंग बहुत ज़रूरी है और टाइम को मैनेज करके यहाँ पे आपको प्लान करना है। और डेली बेसिस पे आपको एक प्रेजेंटेशन शेयर करना सबसे पहले सीखना है, उसके बाद Atomy का प्लान, प्रोफाइल, प्रोडक्ट्स के बारे में प्रेजेंटेशंस आपको करना आना चाहिए ताकि आपके अंदर एक कॉन्फिडेंस आए कि यस आई कैन डू. और ये सीखना है, जूम मीटिंग्स पे सीखिए, ऑनलाइन ऑफलाइन। अपने स्पॉन्सर से कम से कम पाँच से दस प्लान आप लीजिए और फिर उसके बाद इंडिपेंडेंटली आप प्लान को प्रेजेंटेशन करना सीखिए। तो ये सारी चीज़ें आपकी पर्सनैलिटी को भी ग्रोथ करेगी और आपके अंदर कॉन्फिडेंस को भी डेवलप करेंगी सारी की सारी चीज़ें। ओके, और डेली बेसिस पे आपको एक नए व्यक्ति से बात करना है, एक कंज्यूमर बनाना है, कम से कम एक से दो कंज्यूमर अगर आप डेली बेसिस पे बनाते हैं तो यहाँ पे बहुत बड़ा काम कर सकते हो आप, ठीक है। और डेली बेसिस पे आप एक नए व्यक्ति से कम से कम आपको बात करना है और एक से दस व्यक्ति की लिस्ट बनाइए, लेकिन मिनिमम एक व्यक्ति को तो कॉल करना है। कोशिश कीजिए दस लोगों को कॉल करने के लिए दिन में एक बार, और अपॉइंटमेंट फिक्स कीजिए और उनसे मिलिए आप। ओके, और डेली बेसिस पे आप दो नए कंज्यूमर्स ऐड कीजिए अपनी लिस्ट के अंदर, दो नए लोगों को प्रोडक्ट के बारे में बताइए, बेनिफिट्स के बारे में बताइए, उनके क्वालिटी के बारे में बताइए। और नए कंज्यूमर्स डेली बेसिस पे अगर आप दो बनाते हैं तो एक महीने में आपके साठ कंज्यूमर बनते हैं और, और अगले महीने में ये जो साठ कंज्यूमर है इनको बोलिए एक एक कंज्यूमर और बनाइए, तो एक सौ बीस लोग यहाँ पे दो महीने में आप जोड़ लेते हो। और थर्ड जो महीना है उसके अंदर एक सौ बीस लोगों में से आपको बिजनेस पार्टनर सेलेक्ट करने हैं। तो दोस्तों Atomy के अंदर सारे के सारे लोग बिजनेस नहीं करते हैं और ये एक कंज्यूमर बेस्ड प्लेटफॉर्म है, तो डेफिनेटली कंज्यूमर में से ही आपको अपने बिजनेस पार्टनर्स सेलेक्ट करने पड़ेंगे। ओके, उसके बाद हम बात करेंगे do you follow अब विद प्रोस्पेक्टिव कंज्यूमर, जितने भी आपके कंज्यूमर्स हैं, ऐसा नहीं है कि आप प्रोडक्ट उनको बताया और प्रोडक्ट उन्होंने बाय के यूज़ किया फिर छोड़ दिया। डेफिनेटली आपको उनसे फीडबैक भी लेनी है कि आपको प्रोडक्ट कैसा लगा, लाइक that, फिर उनको आप बिजनेस प्लान दे सकते हैं। ओके, तो जितने भी कंज्यूमर्स हैं उनको रेगुलर फॉलोअप करना बहुत ज़रूरी है। और जितने भी एटोमियंस हैं, सबसे पहले तो हमें Atomy के 100% प्रोडक्ट्स खुद यूज़ करने हैं। अगर हम प्रोडक्ट को खुद यूज़ करेंगे तो डेफिनेटली हम किसी नए व्यक्ति को बता पाएंगे कि सर ये प्रोडक्ट मैंने यूज़ किया है, पेस्ट यूज़ किया है, इस तरीके से आपको यूज़ करना है, बहुत ही बेस्ट क्वालिटी का पेस्ट है, ब्रश है, लाइक that. कोई भी प्रोडक्ट हो, हमारा सभी के सभी प्रोडक्ट बेस्ट क्वालिटी के प्रोडक्ट्स हैं, कोई कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करते क्वालिटी के बारे में कंपनी, और हर व्यक्ति को यहाँ पे सेटिस्फेक्शन मिलता है डेफिनेटली। ओके, तो आप प्रोडक्ट्स यूज़ कीजिए और उसका जो एक्सपीरियंस है वो आपको शेयर करना है। अब तीसरी सबसे बड़ी चीज़, जैसे कि मैंने स्टार्टिंग में आपको बताया, सिस्टम। देखो Atomy एक ऐसी कंपनी है जो कि पूरे वर्ल्ड के अंदर एजुकेशन सिस्टम के ऊपर फोकस करती है। मैक्सिमम 99% हम एजुकेशन के ऊपर फोकस करते हैं, बल्कि 100% बोलूँगा मैं तो, ठीक है। तो यहाँ पे इनकी एजुकेशन ऐसी है, अगर एक बार आप हमारे चेयरमैन डॉक्टर हैनगिल पार्क को अगर आप सुन लेते हो तो आप ये बिलीव करोगे यार इस कंपनी में कुछ अलग बात है। इस तरीके की एजुकेशन है, बिल्कुल बेस की एजुकेशन है, कोई ऐसा नहीं है कि आपको कुछ चीज़ें बढ़ा चढ़ा करके, बिल्कुल बेसिक जानकारी है। और इतने अच्छे तरीके से हमारे चेयरमैन ने जो एक्सप्लेन किए, अगर आप उनके वीडियोस देखते हो तो आपको लगेगा यस यही एजुकेशन बिल्कुल रियल है और यही मेरे को चाहिए था। इस तरीके की एजुकेशन यहाँ पे आपको मिलती है। और Atomy एक ऐसी कंपनी है जो आपको फ्री में एजुकेशन प्रोवाइड कर रही है, ऑनलाइन ऑफलाइन। 2019 दिसंबर 2019 तक हमने 3000 से ज़्यादा ऑफलाइन सेमिनार्स कंपनी कर चुकी है। उसके बाद कोरोना कोरोना के टाइम में भी कंपनी ने नई टेक्नोलॉजी के ऊपर काम किया। और फैक्ट्री से, Atomy विजन हॉल से आपको महीने में जितने भी सेमिनार्स देखने को मिल रहे हैं आप उनको अटेंड कीजिए। फोर डी टेक्नोलॉजी से लाखों लोग घर बैठ करके सेमिनार अटेंड कर रहे हैं ऑनलाइन। दुनिया की कोई कंपनी नहीं कर रही, हमारी कंपनी कर रही है डेफिनेटली, ठीक है। तो Atomy आपको फ्री में एजुकेशन प्रोवाइड कर रही है और एजुकेशन सेंटर्स के द्वारा आप Atomy इंडिया में जितने भी एजुकेशन सेंटर कहीं से भी जा करके आप फ्री में एजुकेशन ले सकते हो। आपको होटलों में सर 500, 1000, 2000 रुपये की टिकट नहीं देनी पड़ेगी कहीं भी, क्योंकि दूसरी कंपनी कोलैप्स इसलिए होती है क्योंकि वो एजुकेशन देने के नाम पर लोगों से पैसा वसूली करती है। लेकिन Atomy में ऐसा कोई कल्चर नहीं है। हम यहाँ पर आपको फ्री एजुकेशन प्रोवाइड कर रहे हैं। एजुकेशन सेंटर्स के द्वारा आपको फ्री में इंडिया के किसी भी कोने में जाइए, जहाँ भी Atomy का एजुकेशन सेंटर है, आप वहाँ पे फ्री में Atomy के बारे में जानकारी लीजिए। हमारे Atomy एजुकेशन सेंटर के जितने भी ग्रेट हेड्स हैं वो आपको एजुकेशन प्रोवाइड करेंगे फ्री ऑफ कॉस्ट। तो ऐसी कंपनी आपने शायद आज तक देखी नहीं होगी जो फ्री में एजुकेशन प्रोवाइड कर रही है और एजुकेशन का एक भी पैसा आपसे वसूल नहीं कर रही है। बहुत बड़ी बात है दोस्तों।
तो जितने भी एजुकेशन, जितने भी Atomy के वन डे सेमिनार्स होते हैं, सक्सेस सेमिनार्स होते हैं, आप अटेंड कीजिए मंथली बेसिस पे। अगर आप वो सेमिनार्स अटेंड करते हैं तो डेफिनेटली यहाँ पे आपकी जो लीडरशिप है वो बहुत हाई लेवल पे जा सकती है कम समय के अंदर, और आपका जो बिज़नेस का जो एक्सपेंशन है, आप अपने बिज़नेस को इंटरनेशनली एक्सप्लोर कर सकते हो। लेकिन लर्न करना बहुत ज़रूरी होगा, जैसा कि मैं बार बार आपको बोल रहा हूँ, लर्निंग बहुत ज़रूरी है यहाँ पे। ओके, नेक्स्ट अब हम बात करेंगे आप और Atomy इंडिया की तरफ से प्रोडक्ट ट्रेनिंग भी करवाई जाती है कि जितने भी टाइप के प्रोडक्ट्स हैं Atomy के अंदर वो किस प्रकार से उनको यूज़ करना है। उनके रिजल्ट्स डिपेंड्स करता है कि आप प्रोडक्ट को राइट डायरेक्शन में यूज़ कर रहे हो कि नहीं। उसका जो प्रॉपर वे होता है यूज़ करने का तरीका, उसी प्रकार से आपको यूज़ करना है। और हमारे सेंटर हेड्स हैं वो भी टाइम टू टाइम कंडक्ट करते रहते हैं सेशंस Atomy के प्रोडक्ट्स का, तो आप उनको अटेंड कीजिए और प्रोडक्ट की जानकारी लीजिए आप, ताकि उसको डुप्लीकेट कर पाएँ सही डायरेक्शन में किस तरीके से प्रोडक्ट्स को यूज़ करना है। ओके, नेक्स्ट बात करेंगे हम डू यू वियर फॉर्मल. बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है, जब भी आप किसी भी नए व्यक्ति को प्लान दिखाने जाते हो तो हैंकी पैंकी ड्रेस पहन करके नहीं जाना होता दोस्तों। टी शर्ट्स और स्पोर्ट्स शू को अवॉइड कीजिए, ट्राउज़र और शर्ट और leather shoe, that is called formal dress. तो सभी से रिक्वेस्ट है कि एक फॉर्मल ड्रेस पहन करके जाइए ताकि आपकी जो पर्सनैलिटी है वो एक पॉजिटिव और एक अपीलिंग लग सके, एक दूसरे टाइप की पर्सनैलिटी ना लगे। ठीक है, तो एक फॉर्मल ड्रेस आपको पहन कर जानी जहाँ भी आप जाते हो प्लान देने के लिए। और उसके बाद do you reach before और in time in every program. जैसा कि मैंने बताया कि टाइम मैनेजमेंट लाइफ में नहीं हर जगह बहुत ज़रूरी है, तो आप 10 मिनट पहले अपॉइंटमेंट फिक्स कीजिए, जाइए और टाइम को डिले मत कीजिए, लेट मत जाइए। लेट जाते हो तो वहीं पे नेगेटिव माहौल शुरू हो जाता है कि भाई आप किसी और व्यक्ति को वेट करवा रहे हो, बड़े लीडर को, और का काफ़ी बड़े बड़े लीडर्स कई बार क्या होते हैं, छोटी छोटी चीज़ें देखते हैं कि मीटिंग टाइम पे स्टार्ट हुई या नहीं हुई, लाइक that, meeting time पे फिनिश हुई या नहीं हुई, आप टाइम को कितना मैनेज करते हो, लाइक that. तो बहुत सी चीज़ें हैं, टाइम मैनेजमेंट बहुत ही ज़रूरी है, तो उसको आप कर सकते हैं वेरी ईजिली। उसके बाद आपको पता है कि Atomy सर एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, ऑनलाइन ई कॉमर्स वेबसाइट है, एक डिजिटल प्लेटफॉर्म है। आज तक हमारा जो भी पास्ट का जो एक्सपीरियंस रहा है वो ऑफलाइन मार्केटिंग का रहा है, अलग तरह की मार्केटिंग का रहा है। लेकिन अगर आपको Atomy के अंदर सक्सेस होना है तो दोस्तों यहाँ पे ऑनलाइन आपकी प्रेजेंस होना बहुत ज़रूरी है। सोशल मीडिया, Atomy के जितने भी एस एन एस प्लेटफॉर्म्स हैं वो आप फॉलो कीजिए डेफिनेटली, और आप अपनी प्रेजेंस भी बनाए रखिए फेसबुक, इंस्टाग्राम के ऊपर और टेलीग्राम, व्हाट्सएप, लाइक that. ठीक है, तो सोशल नेटवर्किंग साइट्स को यूज़ कीजिए, अपनी प्रेजेंस बनाइए और मार्केटिंग कीजिए। ये एक ऑनलाइन प्लेटफॉर्म है, अगर डिजिटली आप लोग अवेलेबल नहीं हो तो डेफिनेटली पीछे रह जाओगे कहीं ना कहीं। ओके, अब उसके बाद हम बात करेंगे you do you prepare to do list one day prior. अब आपको कल क्या करना है, तो रात को आप एक लिस्ट बनाइए, कल के पूरे दिन की एक्टिविटी बनाइए। आपको कोर मेंबर से बात करनी है फर्स्ट, सेकंड नए प्रोस्पेक्ट से बात करनी है, थर्ड फॉलो अप करना है अपने पुराने लीडर्स को, फोर्थ आपको नए लीडर्स को टाइम अप्रोच करना है, अपॉइंटमेंट फिक्स करनी है, उनसे मिलना है, नए लीडर्स को प्लान प्रेजेंटेशन करना है, प्रोडक्ट के डेमो देने हैं अगले दिन, ऑनलाइन मीटिंग्स करनी है, ऑफलाइन मीटिंग्स करनी है और कॉन्फ्रेंस कॉल करनी है अपनी टीम के मेंबर से, अपने स्पॉन्सर्स के साथ बात करनी है, अपने बिजनेस पार्टनर्स को फॉलो करना है। तो 9 से 10 स्टेप्स हैं, इसमें से कौन-कौन से स्टेप्स के लिए आपके पास कल में टाइम है, तो कल इन 10 स्टेप्स में से कौन-कौन से पॉइंट्स पे आप काम करोगे तो आप लिखिए एक दिन पहले, ताकि आपका प्लान शेड्यूल रहे, अनशेड्यूल ना हो, ठीक है। और उनको कैटेगरी, कैटेगरी बांटिए आप, ठीक है। प्लान प्रेजेंटेशन एक दिन दे, देना है आपको, ठीक है, प्लान प्रेजेंटेशन देना है, फिर उसके बाद आपको नए प्रोस्पेक्ट से बात करनी है, प्रोडक्ट ट्रेनिंग देनी है, Atomy का प्लान देना है, अपने लीडर्स को ट्रेनिंग देनी है, को लीडर्स की मीटिंग करनी है, फ्यूचर की प्लानिंग करनी है, एक से एक महीने की, 2 महीने की, लाइक that. तो लिस्ट को कैटेगराइज कीजिए, विदाउट कैटेगराइज यहाँ पे थोड़ा डिफ़िकल्टी होती है चीज़ों को मैनेज करने में, तो अच्छे तरीके से आप लोग मैनेज कर सकते हो उन चीज़ों को। अब उसके बाद है रेगुलर कम्युनिकेशन। सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है कम्युनिकेशन। अगर आप अपने टीम मेंबर्स के साथ, अपने बिजनेस पार्टनर्स के साथ, साथ अगर आप कम्युनिकेशन नहीं करते हो तो हम अपना बिजनेस ख़त्म कर देंगे, ठीक है। देखो बिजनेस हो या ना हो ये एक अलग बात है, अगर आपका रिलेशन अपने बिजनेस पार्टनर्स के साथ अच्छा है तो बिजनेस बिल्डअप कर लेंगे sir, that is second priority, okay. तो यहाँ पर किसी भी नए व्यक्ति को ज्वाइन करवाने के बाद आपको छोड़ना नहीं है, उसको सिस्टम के अंदर लाना है। हम किसी भी नेटवर्क मार्केटिंग में फेल इसीलिए होते हैं कि लोगों को जोड़ तो देते हैं लेकिन सर उसको मुख्य धारा में हम लेकर के नहीं आ पाते हैं। तो मेन स्ट्रीम में उन लोगों को लेकर के आइए, Atomy एजुकेशन सिस्टम के अंदर डालिए, सिस्टम को फॉलो कीजिए आप 2 साल सिंपल, ठीक है। वैसे तो कंटिन्यू फॉलो करना है, लेकिन कहा जाता है कि 1 से 2 साल अगर हम एजुकेशन सिस्टम को फॉलो करते हैं तो उस एजुकेशन सिस्टम की ट्रेनिंग के द्वारा हम अपने आप में एक इंडिपेंडेंट लीडर बन सकते हैं और ताकि हम अपनी पूरी टीम को लीड कर पाएँ सही तरीके से। तो इसीलिए बोला जाता है कि 1 से 2 साल आप सिस्टम को फॉलो कीजिए और आने वाले 3 जनरेशन तक ये सिस्टम आपके लिए काम करेगा। बिल्कुल फ्रूटफुल है, बिल्कुल ब्यूटी ऑफ द बिजनेस है, सिस्टम को फॉलो कीजिए, ओके। और अपने स्पॉन्सर्स के साथ और अपने बिजनेस पार्टनर्स के साथ रेगुलर कम्युनिकेशन करना है ताकि आपके स्पॉन्सर्स को भी पता रहे कि आप किस डायरेक्शन में काम कर रहे हो। प्रॉपर प्लान करके काम करना है यहाँ पे। बिल्कुल काम तो सभी कर रहे हैं यार, ठीक है, लेकिन स्मार्टली काम करना है और राइट डायरेक्शन में काम करना है, ओके। दूसरा, आप अपने जितने भी बिजनेस पार्टनर्स हैं आपको फ़ोन पे अवेलेबल रहना है, आपको कम्युनिकेट करना है, जब भी फ़ोन आए फ़ोन उठाना है आपको, ठीक है। जहां आप बिजी हो तो थोड़ी देर के बाद आपको कॉल करना है, एटलीस्ट आपको 12 घंटे के अंदर फॉलो अप कॉल्स का रिटर्न जवाब देना है अगर आप कहीं पे बिजी होते हैं तो। Definitely you should follow up. और ये चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपने बिजनेस पार्टनर्स का रेगुलर बेसिस पे कॉल पिकअप करते हैं तो उनको एक पॉजिटिव एटीट्यूड रहता है और वो आपसे कनेक्ट रहेंगे। अगर आप फ़ोन उठाना बंद कर देंगे तो डेफिनेटली यहाँ पे बिजनेस का लॉस है। और जितने भी आपके पार्टनर्स हैं, अगर उनसे भी रिक्वेस्ट है कि आप अपने स्पॉन्सर से कनेक्ट रहिए। अगर आप अपने स्पॉन्सर से कनेक्ट नहीं रहोगे तो डेफिनेटली आपको नई नई चीज़ें पता नहीं चलेगा और किस डायरेक्शन में आप जा रहे हो, आपका बिजनेस किस डायरेक्शन में जा रहा है, कहाँ क्या रिक्वायरमेंट है, आपके पार्टनर को सब कुछ पता है, आपके स्पॉन्सर्स को पता है, right. Okay, next, do you know how to join new members and how to purchase from Atomy shopping mall. सबसे बड़ी चीज़ है ये, मोस्ट इंपॉर्टेंट पॉइंट है। जब आप किसी नए व्यक्ति को ज्वाइन करवाते हो तो उसको रजिस्ट्रेशन प्रोसेस आपको सिखाना है। ऐसा नहीं है कि भाई नया व्यक्ति आपको डेली बेसिस पे रजिस्ट्रेशन के लिए आइडिया देता रहे और आप आइडिया लगाते रह जाओ, तो इससे सही तरीके से बिजनेस का जो डुप्लीकेशन है वो नहीं हो पाता यहाँ पे। तो डेफिनेटली नए व्यक्ति को आपको टॉप मोस्ट प्रायोरिटी पे रजिस्ट्रेशन करना सिखाना है और उसके बाद ऑनलाइन शॉपिंग कैसे करते हैं उसको जूम मीटिंग के द्वारा सिखाइए, आप प्रॉपर स्टेप सिखाइए ताकि वो अपनी टीम की रिस्पॉन्सिबिलिटी ले सके। ओके, रजिस्ट्रेशन प्रोसेस और Atomy से ऑनलाइन परचेजिंग किस प्रकार से करते हैं, सारे स्टेप्स आपको यहाँ पे सिखाने हैं अपने नए नए बिजनेस पार्टनर को। ओके, उसके बाद बात करेंगे हम डेली बेसिस पे आप वेबसाइट देखते रहिए और अपने स्पॉन्सर से कनेक्ट रहिए। डेली बेसिस पे आपकी टीम में कितने पॉइंट वैल्यू परचेज हो रहे हैं और स्टेटस क्या है आपके पीवी का, और जितने भी नए कंज्यूमर्स बन रहे हैं उनका स्क्रीनशॉट लेकर के ग्रुप में डालिए, अप्रिशिएट कीजिए। लाइक that आप अपने टीम को अप्रिशिएट कीजिए, अपने लीडर्स को ऊपर लेकर के आइए, आप अपने से बेस्ट वर्जन अपनी टीम में दीजिए ताकि यहाँ पे सारे लोग सक्सेस हो पाएँ। और फोकस कीजिए आप मैक्सिमम अपने बिजनेस पार्टनर को। मेरा ये मानना है कि मेरी टीम में मेरे से बेस्ट वर्जन है और मैं गर्व के साथ कह सकता हूँ Atomy Team Warrior India के अंदर राठौड़ से बेस्ट उसकी टीम के लीडर्स है। मैं बिल्कुल गर्व के साथ कह सकता हूँ, बिल्कुल प्राउड मोमेंट है मेरे को कि मैंने से अपने बेस्ट लीडर में क्रिएट कर चुका हूँ और इससे ज़्यादा मेरे लिए खुशी की बात क्या है। और जब मैं अपने बिजनेस पार्टनर को सक्सेस बना सकता हूँ तो डेफिनेटली आने वाले टाइम में मैं भी सक्सेस हो जाऊँगा। तो मेरा फोकस रहता है कि मेरे बिजनेस पार्टनर्स को सक्सेस बनाऊँ, मैं मेरे से बेस्ट वर्जन मैं उनको दूँ, उनकी सक्सेस के लिए मैं सोचूँ ताकि वो सक्सेसफुल हो जाएंगे डेफिनेटली, तो आप ऑटोमेटिकली हो जाओगे। तो ये आपका पॉइंट होना चाहिए, आपकी टीम में आपसे नेक्स्ट वर्जन होना चाहिए। कहा जाता है कि नेटवर्क मार्केटिंग के अंदर लीडर पहले बिकता है, प्रोडक्ट तो बाद में बिकता है यार। अगर आप आपकी लीडरशिप अच्छी है, एक डेवलप लीडरशिप है आपकी, तो डेफिनेटली आपके ऊपर आपकी पूरी टीम डिपेंड करती है। अगर आप राइट डायरेक्शन में हो तो डेफिनेटली आप अपनी टीम को राइट डायरेक्शन में लीड कर सकते हो। तो लीडर पहले बिकता है यहाँ पे, प्रोडक्ट बाद में बिकता है। तो आप अपनी टीम को ऐसे लीडर्स दीजिए जो आपका नेक्स्ट वर्जन हो, अपने से बेस्ट वर्जन बनाइए आप अपनी टीम के अंदर। Definitely you will be successful very soon. Okay, next, do you read books. अब ये बात आती है कि आपकी लीडरशिप के ऊपर क्या आप अपने आप को डेवलप करने के लिए डेली बेसिस पे बुक पढ़ते हैं, क्या आप नई वीडियोस देखते हैं। और दोस्तों जैसा कि मैंने बताया कि Atomy 99.9% एजुकेशन का है, यहाँ पे मोटिवेशन के लिए कोई जगह नहीं है। कोई आदमी अपने आप को मोटिवेट खुद रखेगा, हम किसी को यहाँ पे मोटिवेट नहीं करते। दूसरी कंपनियाँ क्या करती है कि मोटिवेशन के ऊपर पूरा बिजनेस चलाती है, नहीं, ऐसा नहीं है Atomy के अंदर दोस्तों।
यहाँ पे आपको अपने आप को खुद मोटिवेट करके रखना होगा। उसके लिए आपको बुक्स रीडिंग करनी पड़ेंगी, बुक्स पढ़ सकते हो आप महीने के अंदर चार पाँच जो भी है, वीडियोस देख सकते हो आप अपने आप की नॉलेज को अपग्रेड करने के लिए डेली डे टू बेसिस पे तीस मिनट या एक घंटा डेली बेसिस पे आप अपने ऊपर काम कीजिए, क्योंकि Atomy पॉइंट ऑफ व्यू तो आपकी जानकारी ठीक है, लेकिन sir leadership point of view भी आपको अपने आप को डेवलप करना होता है। जैसे हमारे Team Warrior के अंदर क्या होता है कि हमारे हर प्रकार के सेशंस रहते हैं, स्पेशली जैसे मैं भी स्पेशली ट्रेंड हूँ, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट के कोर्सेज मैंने कर रखे हैं, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट मास्टरी के कोर्सेज कर रखे हैं मैंने, साइकोलॉजी के कोर्सेज कर रखे हैं। तो मैं अपनी टीम को अलग से ट्रेनिंग देता हूँ, साइकोलॉजी की अलग से ट्रेनिंग देता हूँ, पर्सनैलिटी डेवलपमेंट मास्टरी ग्रोथ की मैं ट्रेनिंग मैं अलग से देता हूँ, जो कि मैंने पेड कोर्सेज लिए हुए थे, मैंने सीखा है वहाँ पे, वो चीज़ें मैं अपनी टीम को डुप्लीकेट कर रहा हूँ। ऐसा नहीं है कि आप Atomy के अंदर आ गए आपको Atomy की पूरी जानकारी है, तो सर इस जानकारी के अलावा अगर आपकी पर्सनैलिटी में थोड़ा सा इंप्रूवमेंट आ जाए, आप अपने आप को जान लो बस एक बार कि आप क्या हो, और थोड़ी सी चीज़ें अगर आप इंप्रूवमेंट कर लो और वो सारी चीज़ें अगर आप अपनी टीम के अंदर डुप्लीकेट करते हो तो डेफिनेटली यहाँ पे आप बहुत बड़ा काम कर सकते हो। और सबसे बड़ी चीज़ ये होती है कि मुझे सब कुछ पता है, यही सबसे बड़ी खता है। तो काफ़ी लोगों का ये होता है कि मुझे तो सब कुछ पता है, तो सर यहाँ पे क्या है कि Atomy का एक डिफरेंट काइंड का प्लेटफॉर्म है, मुझे सब कुछ पता है कि धारणा से ऊपर उठना पड़ेगा, यही सबसे बड़ी खता है। तो यहाँ पे आप अपने जो ज्ञान का बकेट है उसके अंदर ज्ञान डालते रहिए और उसको डुप्लीकेट करते रहिए। तो ज़्यादा ज्ञान होने की वजह से आप उसको स्टोर मत करिए अपने आप तक, उसको डुप्लीकेट करते रहिए। जितना ज्ञान आप स्प्रेड आउट करोगे, अपने नॉलेज को स्प्रेड करोगे, उतना ज़्यादा आपकी और आपकी पूरी टीम की ग्रोथ होने वाली है बहुत ही जल्दी। तो डेफिनेटली आई होप आज के वीडियो का जो लास्ट पॉइंट है, do you train downline for duplication, ये जो चीज़ें मैंने बताई हैं वन टू ट्वेंटी फाइव पॉइंट, ये चीज़ें आपको डुप्लीकेट करनी है। मुझे सब कुछ पता है, यही सबसे बड़ी खता है, इससे ऊपर उठना है दोस्तों। अपने ज्ञान के भंडार को स्टोर नहीं करना है आपको, अपनी नॉलेज को स्टोर करके नहीं रखना है, अपने तक उसको डुप्लीकेट करते रहिए, डुप्लीकेट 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 अपने टीम पार्टनर्स के साथ, अपने बिजनेस पार्टनर्स के साथ, उनको आप अपना बेस्ट वर्जन दीजिए। देखिए आप यहाँ पे बहुत ही जल्दी सक्सेसफुल हो सकते हो। तो आशा करता हूँ दोस्तों आज का जो वीडियो है आपको Atomy के अंदर किस प्रकार से काम करना है हमें, ये बिल्कुल पसंद आया होगा। और आप हमारे इस चैनल के साथ जुड़े रहिए। जो भी नए लीडर्स हैं इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको Atomy के अंदर किस प्रकार से सक्सेसफुल होना है, Atomy की ए टू जेड जानकारी बिल्कुल राइट डायरेक्शन में आपको Team Warrior की इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल के द्वारा मिलती रहेगी। और अभी तक आपने Atomy को ज्वाइन नहीं किया तो आप Team Warrior के साथ ज्वाइन कर सकते हैं, कॉल कर सकते हैं, व्हाट्सअप कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच दोस्तों।